तो चलिए छात्रों, अब आपका यहाँ पे मौज हो चुका है कक्षा आपका आठवीं का विषय आपका हिंदी का 29 मार्च का रियल पेपर बिल्कुल आपका यहाँ पे मिल चुका है। डाउट मत करिए, एक एक क्वेश्चन रट लीजिए, पूरा पेपर आपका यही आएगा। देखिए आपको दिखाता हूँ प्रूफ कैसे ये पेपर आपको 29 मार्च को पूछा जाएगा। देखिए पहली बात तो आपका ये है कि आपका ये सेट आपका डी का पेपर है, तो देख लीजिए सेट डी का पेपर है, 60 अंकों का पेपर, 24 क्वेश्चन, ऐसा ही पेपर आपको यहाँ पे मिला है देखने। और इस पेपर की देखिए सबसे पहली बात, अभी आपको जो पेपर दिया जा रहा था उसमें आपका कोडिंग नहीं था, लेकिन आपके इस पेपर में प्रॉपर आपका लास्ट में देखिए आपको यहाँ पे कोडिंग मिल जाएगा। क्लास आपका 8th हिंदी स्पेशल, आपने जो पेपर दिया होगा समाज विज्ञान का, तो यहाँ पे पेपर में आपको यहाँ पे लास्ट में आपको कोडिंग मिला होगा। तो बिल्कुल आपका यहाँ पे रियल पेपर अब आपका मिल चुका है। डाउट मत करिए, एक एक क्वेश्चन रट लेना, एक भी क्वेश्चन मत छोड़ना। देखिए हर पेज के आपके लास्ट में यहाँ पे आपको कोडिंग मिलेगा। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे ये कंफर्म होता है कि आपका ये रियल वायरल पेपर है और इसे आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। हर एक पेज पे आपको यहाँ पे लास्ट में कोडिंग मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट आपको यहाँ पे हर एक क्वेश्चन, क्वेश्चन 21 लेकर 24वां क्वेश्चन देखिए आपको ये 22 तक मिल जाएगा। लास्ट में आपको कोडिंग मिलेगा और इसके बाद आपको 23वां और आपका यहाँ पे 24वां। तो इस पेपर को मुझे अभी अभी आपको यहाँ पे थाने से मिला है, तो और ये पेपर अब बिल्कुल आपको यहाँ पे रियल है, डाउट मत करो, सारे क्वेश्चन रट लो। ये पेपर आपको टॉपर बनाएगा, पूरे आपको छात्र को यहाँ पे कवर होगा। 60 में से 60 नंबर लेके आओगे और यहाँ पे टॉप करोगे, गर्दा मचाओगे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए आप यहाँ पे रोल नंबर भर लीजिएगा, साला का नाम सब तो कर ही लेंगे, और क्वेश्चन आपका स्टार्ट होता है यहाँ से। सबसे पहले आपका आता है बहुविकल्पी वाले क्वेश्चन 1 से लेकर आपके 10 तक। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका निर्देश दिया गया है, प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प आपको चुनकर लिखना है। देखिए क्वेश्चन दिया है, माँ वीणा वादिनी से तात्पर्य किस देवी से है? तो आपको आंसर देखिए माँ दुर्गा, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती या फिर आपका माँ अन्नपूर्णा। आपको आंसर यहाँ पे माँ सरस्वती कर देना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन आता है, दिया गया है नौ नभ के नौ विहग वृंद को पंक्ति में अलंकार कौन सा है? यमक अलंकार, अनुप्रास, श्लेष या फिर आपका उत्प्रेक्षा। आप जानते हैं देखिए जहाँ पे आपका वर्णों की आवृत्ति होती है ना, इसमें भी आपका ना है और इसमें भी देखिए शब्द नहीं है, आपका वर्ण है, ना वर्ण इसमें है। तो जब आपका वर्णों के प्रति होती है वहाँ पे आपका अनुप्रास अलंकार होता है। और यहाँ पे देखिए यमक में आपका जब शब्दों की आपकी आवृत्ति होती है, जैसे आपका देखिए आपने सुना होगा कनक कनक ते सौगुने मादकता, यानी कनक कनक आपका जब आपका देखिए आपका शब्द का आपका आवृत्ति बार बार हो तो वहाँ पे आपका यमक होता है, लेकिन आपका इसमें वर्ण का हुआ तो आपका अनुप्रास हो गया। और श्लेष देखिए क्या होता है, श्लेष का मतलब होता है चिपका हुआ। तो रहीमन पानी रखिए बिन पानी सब सोन, पानी गए ना उभरे मोती माना शून, ये आपका यहाँ पे श्लेष अलंकार का था। और उत्प्रेक्षा क्या होता है देखिए आपका यहाँ पे जानो मानो वाला, तो जैसे आपका जाना हूँ मानो वाला आपके शब्द आए तो यहाँ पे आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। चलिए इसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन आपका मिलता है आपका तीसरा।
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।
क्वेश्चन तीसरा, तल्लीन में आपका कौन सा उपसर्ग है? तत् है, तल है, तल है या फिर तल्ली। तो आप जानते हैं इसमें आंसर देखिए आपको यहाँ पे आपको तत् आपको यहाँ पे लिख देना है। तत् आपका इसमें क्या हो जाएगा? उपसर्ग हुआ। उपसर्ग किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन करते हैं। और चौथा क्वेश्चन, प्रख्यात संतूर वादक कौन थे? अलाउद्दीन खां, कुमार क्या लिखा है, गंधर्व लिखा है, तानसेन या फिर आपका बिस्मिल्लाह खां। तो आप जानते हैं इसका आंसर आपको यहाँ पे लिख देना है, अलाउद्दीन खां कर देना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आपका पांचवा आता है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी डैश डैश किस पंक्ति की है? तो आप जानते हैं सूर की, तुलसी की, मीराबाई की या फिर आपका रैदास का। तो आप आंसर यहाँ पे आप कर देंगे रैदास, ठीक है। रैदास आंसर आप याद कर लीजिए, कॉपी पर लिख लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर देखिए छः, हृदय भर आना मुहावरे का आपका अर्थ क्या है? प्यास बुझाना, दुखी होना, खुशी होना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको आंसर बी नंबर पर दुखी होना आपको कर देना है। और क्वेश्चन देखिए सातवां, यहाँ पे लिखा है गीता में कुल कितने श्लोक है? 500, 600, 700 या फिर आपका 800। तो आप देखिए गीता में कुल श्लोक की बात करें तो आपका 700 आपके इसमें श्लोक कहलाते हैं। आंसर कर लीजिए। क्वेश्चन आठवां देखिए, सम्राट विक्रमादित्य ने संवत का प्रचलन कब प्रारंभ किया? शक संवत, ईस्वी संवत या फिर विक्रम या फिर आपका इनमें से कोई नहीं। तो आपको आंसर यहाँ पे देखिए आपका लगा देना है आपका विक्रम संवत इन्होंने शुरू किया था। इसके बाद फिर आपका लास्ट में कोडिंग आपको मिलेगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन नौ आता है, इतिहास में संवती शब्द के लिए आपका प्रयोग क्या है? ऐतिहासिक है, ऐतिहासिक और या फिर ऐतिहासिक या फिर ऐतिहासिक। तो अगर मैं बात करूं राइट आपका आंसर ऐतिहासिक आपका ये वाला होता है, बी नंबर आप करेंगे, बिल्कुल नंबर आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे क्वेश्चन आपका अगला आएगा दस बार। देखिए, सिर घोट मोट पर चुटिया थी लहराती थी, तोंद लटक कर घुटनों को छू जाती थी। पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अद्भुत है, हास्य है, शांत है या फिर आपका करुणा। तो आप जानते हैं देखिए यहाँ पे आपका जो है ना ऐसे आपका जब जिसमें आपको हंसी आ जाए, बाघ को पढ़कर हंसी आए, वहां पे आपका देखिए सिर घोट मोट कर चुटिया थी लहराती, भाई चुटिया आपका लहरा रहा था, मस्त मजा आ रहा था, कृष्ण की बात हो रही है, तो यहाँ पे आपका हाथ से अलंकार होगा। और इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन 11 से लेकर आपके 20 तक लघुत्तरीय क्वेश्चन। क्वेश्चन ग्यारहवां लिखा है, नौ नब के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो आपको आंसर देखिए, नौ नब के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि सभी प्राणी नए भारतवर्ष की रचना करें और उन्हें इस निर्माण में सभी नए साधन प्राप्त हों। आपको आंसर कर देना है। और क्वेश्चन देखिए आपका बारहवां, बाली को क्या वरदान प्राप्त था? तो बाली को ऐसा वरदान प्राप्त था जो भी उसके सामने आता था उसकी आधी ताकत उसमें आ जाती थी और इस कारण बाली अपने सामने आए हुए व्यक्ति को आसानी से पछाड़ देता था। आपको आंसर कर देना है। और इसके बाद देखिए प्यारे रसगुल्लो, यहाँ पे क्वेश्चन तेरहवा, सरस्वती के संगीतज्ञ के गले में विराजमान आपका मानी जाती थी। देखिए तीन अंक क्वेश्चन है, कैसे करेंगे आपको आंसर देखिए, संगीतज्ञ लता मंगेशकर के गले में सरस्वती स्वयं आपका विराजमान थी। देखिए लता मंगेशकर बहुत ही आपके फेमस गायिका थी, भारत की स्वर कोकिला इन्हें कहा जाता था। ठीक है, भारत कोकिला, स्वर कोकिला, स्वर सामग्री इन्हीं का आपका यहाँ पे नाम है। और इनका देखिए अभी पिछले साल इनका मृत्यु हो चुकी है और सभी के दिल में अमर है। ठीक है, और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन चौदह लिखा है, डॉक्टर चंद्रा को समान ज्वर के बाद कौन सी बीमारी हो गई? तीन नंबर क्वेश्चन आंसर करिए, डॉक्टर चंद्रा को समानता ज्वर के बाद पक्षाघात की आपका बीमारी हो गई, जिससे गर्दन के नीचे उनका सर्वांग अचल हो गया। ठीक है, चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्वेश्चन पंद्रह आता है, मुक्तखोरों ने सरताज किसे कहा गया है? तो आप आंसर करिए, मुक्तखोरे के सरताज मुक्तानंद जी को कहा गया है, जो कि किसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए पैसा खर्च करना नहीं चाहते, यानी कंजूस बहुत थे और वे चाहते थे कि वे मुफ्त में प्राप्त वस्तुओं को आनंद उठाते थे। और इसके बाद आपका क्वेश्चन आता है सोलहवां, देखिए लिखा क्वेश्चन, पटना के पास किन किन नदियों का संगम हुआ है? तो पटना के पास गंगा, सोन और गंडक आपके तीन नदियां हैं, इनका आपका संगम हुआ है। आप आंसर कर लीजिए और दिल से वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन आता है सत्रहवां, अमृता देवी का नारा क्या था? तो देखिए पेड़ों से लिपट कर कहती थी, सिर साटे पर रूख रहे भी सस्ते जाड़, यही अमृता देवी का नारा था। आप इसे आंसर कर लीजिए। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका पे आठवां आता है, अठारहवां, वृद्धा मंदिर के पास क्या काम करती थी? तो देखिए क्लास एट आपका हिंदी स्पेशल आपका डी लिखा हुआ है, यही पेपर आपका आएगा, टेंशन मत लो, पूरे आंसर रट लेना, हल्के में बिल्कुल मत लेना। वह बूढ़ी औरत मंदिर के पास उसके दरवाजे पर फूलों की माला बेचा करती थी। और क्वेश्चन देखिए उन्नीसवां, महेश्वर का प्राचीन आपका नाम क्या था? तो देखिए महेश्वर का आपका जो प्राचीन नाम था ना, माहेश्वरी अथवा महिष्मती था। ठीक है, आपने देखा होगा कौन सा, देखिए आपने बाहुबली फिल्म देखा होगा तो उसमें आपका माहिष्मती था ना, इन्हीं इसी जगह का आपका यहाँ पे पूरा फिल्म बना हुआ है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका बीसवां आता है, क्वेश्चन क्या है, प्रथम राजा के प्रथम दो महलों में जो दो लोग मिले वे कौन थे? तो आपको आंसर कर देना है, राजा के प्रथम दो महलों में जो दो लोग मिले उनमें से पहला आपका देखिए सत्रह अठारह वर्ष का एक युवक और एक उन्नीस बीस वर्षीय अद्वितीय सुंदर कन्या थी। ठीक है, आपको आंसर कर देना है। और यहाँ पे क्वेश्चन आपका आता है दीर्घ उत्तरी वाले क्वेश्चन, तो देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन लिखा गया है, कभी माँ सरस्वती से क्या वरदान चाह रहा था? तो कभी माँ देखिए सरस्वती से वरदान चाहता है कि संपूर्ण भारत में स्वतंत्रता की नई भावना अमर मंत्र भर जाए, प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में विभिन्न स्तर पर अज्ञान का अंधकार दूर हो जाए, सर्वत्र ज्ञान की ज्योति झरना बहे, मन के विकार दूर हो, आनंद का आपका अंधकार नष्ट हो जाए, समस्त संसार में ज्ञान के प्रकाश चमक उठे, संपूर्ण भारत नई गति प्राप्त करने। और यहाँ पे देखिए छंद के क्षेत्र में नवीनता प्राप्त करे, प्रत्येक कंठ में मधुर नए स्वर आकाश बादल की गंभीर और कल्याणकारी गर्जना के समान उठने लगे और कविता और गीत के आकाश के स्वतंत्र वातावरण पक्षियों के समान कवि गीतकार अपनी नए पंखों के सहारे उड़ने समर्थ हो जाएं और इस तरह सरस्वती देवी ऐसे उन नए कवियों को स्वतंत्रता का नया स्वर प्रदान कर दें। ठीक है, और क्वेश्चन देखिए आपका अभी आता है बाईसवां क्वेश्चन में आपका लिखा गया है, सामने के वाले की आधी ताकत अपने में खींच लेने की शक्ति हम सब में है, कैसे? देखिए आप जानते हैं वाली वो व्यक्ति था, है ना। तो देखिए इसमें लिखा गया है आपका, देखिए वाली के साथ सामने वाले की आधी ताकत अपने में खींच लेने की शक्ति हम सब में है। यह शक्ति आत्मविश्वास की है, यह शक्ति हम सबको प्राप्त है, परंतु हम सबको अपनी इस आत्मशक्ति की पहचान नहीं है और ना ही उसका उपयोग किया है। इस आत्मशक्ति का विकास विश्वास से होता है। हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अपनी सामर्थ्य में विश्वास पैदा करना होगा। हमें अपने विरोधियों में सदा पीटते रहें, क्योंकि उनके द्वारा पीटे जाने की हमने अपने लिए अनिवार्य मान लिया है। और इन सब के लिए यह हुआ कि हमारे अंदर कायरता और आत्महीनता ने क्या कर लिया, घर कर लिया है, स्थान बना लिया है, और जिससे हम डरपोक हो गए हैं, अच्छे संस्कार हमसे दूर हो गए हैं। बुरे संस्कारों का प्रभाव ऐसा पड़ा कि हम अपने बल की सही नापतौल नहीं कर सके और परिणाम यह हुआ कि विरोधियों को हमने अपनी अपेक्षा ताकतवर मान लिया, परंतु आत्महीनता और कुसंस्कारों से छुटकारा प्राप्त करने के लिए आत्मविश्वास से भरे आत्मबल के द्वारा अपनी विरोधी की आपकी आधी शक्ति अपने में खींच ले सकते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन देखिए तेईसवां, जहाज का पक्षी आपका इसमें पूछा गया है किस बात का प्रतीक है? तो जहाज का पक्षी भगवान कृष्ण रूपी जहाज पर स्थल के दूर या समीप होने की जानकारी देने वाला पक्षी रूप में भक्त है। जिस तरह समुद्र से यात्रा करने वाले जहाज से जमीन किधर है और कितना दूर है इसकी जानकारी लेने के लिए पक्षियों को छोड़ा जाता है। जब जब ज़मीन कहीं नहीं दिखती और ज़मीन पक्षियों से पहुंच के आपका बाहर होती है तो पक्षी लौट कर कहाँ आता है, फिर आपका जहाज में जाता है। सीधी बात है, जहाज से पक्षी उड़ेगा समुद्र में और दूर दूर तक कोई आपका पानी ही पानी नजर आएगा, तो अंत में क्या करेगा, वहीं पर आपका बैठकर आपका वहाँ पे जहाज पर ही लौटेगा। इसका अर्थ क्या देखिए, यदि ज़मीन आपका देखिए यहाँ पे आपका लिखा गया है, देखिए ज़मीन दूर या समीप हो तो पक्षी उसी दिशा में उड़ते और चले जाते, लेकिन ज़मीन उनकी शरण स्थल बन जाती। लेकिन नाविक भी जहाज़ को उसी दिशा में खेने लगा, उस ज़मीन पर जाकर जहाज़ अपना लंगर डाल देता है। और उस समय होता है कि जब कुतुबनुमा आदि दिशा सूचक यंत्रों का आविष्कार नहीं हुआ था और इस पद में कभी अपने जहाज के पक्षी यानी भक्त के रूप में चित्रित किया है, जो बार बार सभी ओर निराश होकर श्री कृष्ण के चरणों रूपी जहाज पर आकर शरण प्राप्त करते हैं। उसी प्रकार आपका है भक्ति भी होता है। ठीक है, देखिए आप क्या करेंगे, भक्ति करेंगे, कहाँ जाएंगे, आएंगे तो आप यहाँ पे श्री कृष्ण के आपके यहाँ पे चरणों पर ही आपको स्थान मिलेगा। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, बाढ़ पीड़ित की क्या क्या आवश्यकता होती है, उन्हें किस तरह का आपका सहयोग देना चाहिए। तो बाढ़ पीड़ित की सबसे बड़ी पहली आवश्यकता है उन्हें सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने की। जब भी बाढ़ आए तो आपको उन्हें सुरक्षित स्थान पर पहुंचाना चाहिए, उनसे संबंधित सामान को उनके पास पहुंचाने, उनके समय भोजन और फिर आपका पानी, कपड़े आदि की प्राप्ति कठोरता की आपको ज़रूरत होती है। इसके अलावा उन्हें दवाइयों की भी आपकी ज़रूरत होती है, क्योंकि बाढ़ आ जाने से फैलने वाले अनेक रोग हो जाते हैं, उन रोगों के इलाज की तुरंत आवश्यकता होती है। इन बाढ़ पीड़ितों को रेड क्रॉस अथवा वॉलंटियर्स सहायता पहुंचाते हैं और कुछ स्थानीय संस्थाएं, देश की सेना और स्वयंसेवी संस्थाएं भी इस कार्य में सबसे अधिक कार्य करती हैं और बाढ़ पीड़ितों के लिए औषधि आदि एकत्र कर उनके उन्हें बांट दिया जाता है। ठीक है, तो आप आंसर यहाँ पे कर लीजिए, पूरे आपको 24 क्वेश्चन का आपको आंसर दे दिया गया है। लास्ट में आपको यहाँ पे कोडिंग मिल जाएगा। तो चलिए आप यहाँ पे सारे क्वेश्चन रट लीजिए और अगर आप ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप पूरे 60 में 60 नंबर हिंदी के पेपर में बिल्कुल आपका पेपर नहीं चेंज होगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। तो रट लेना। जय हिंद, जय भारत।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।